हेलो स्टूडेंट, जय श्री महाकाल। तो कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ U Victor Gyan YouTube channel के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ज्वाइन Indian Cost Guard 2024 के रिक्रूटमेंट की एक नई वैकेंसी आने वाली है, जिसके फॉर्म अप्लाई होने वाले हैं 15 फरवरी से 28 फरवरी के बीच में, जिसकी पोस्ट तकरीबन रहने वाली है 260। और आज हम इस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे कि इस वैकेंसी में क्या काम होता है, कोस्ट गार्ड क्या काम होता है, इसमें सैलरी कितनी मिलती है, कितने आवर्स का इसमें काम होता है और pramotion किस तरह से होता है। तो आइए चलिए हम शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो कुछ फैक्ट्स के साथ में। सबसे पहली बात कि ये जो वैकेंसी आई है हमारे पास, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से आई हुई है। और वहीं अगर बात करें तो इसमें पोस्ट रहने हमारे पोस्ट रहने वाली हमारे पास 260 पोस्ट हमारे पास रहने वाली है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो इसमें तीन पोस्ट हैं। पहली है जीडी की, टेक्निकल मैकेनिक की, और तीसरी है इसमें टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, यानी ये मैकेनिक के बराबर ही ये वाली जो पोस्ट है इसी के सिमिलर ही ये वाली पोस्ट होती है। तो इसमें हम एज क्राइटेरिया की बात करें कि एज किस तरह से क्या रहने वाली है, तो आइए देखिए शुरू करते हैं। इसमें जो एज क्राइटेरिया है जीडी की, यानी कि जो जनरल ड्यूटी होएगी वो होएगी 21 से और 25 साल के बीच में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि 1 जुलाई से लेकर जो जिसका बर्थ 1 जुलाई 1999 से लेकर 30/7/2023 के बीच में है वो स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल मैकेनिक की भी सेम ईयर है, यानी 21 से 25 इसमें दी हुई है। और इसमें अप्लाई करने के लिए हमारे पास सिर्फ ओनली फॉर मेल अप्लाई कर सकते हैं, इसमें फीमेल अप्लाई नहीं कर सकती है। और ये वो अग्निवीर वाली चार साल वाली वैकेंसी नहीं है स्टूडेंट, मैं आपको पहले ही क्लियर कर देती हूँ, ये एक परमानेंट जॉब की वैकेंसी आई है। और वहीं अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें साठ जो जनरल ड्यूटी होती है वो सिक्सटी परसेंट उसमें ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, लेकिन उसके पास ट्वेल्थ में मैथ्स अनिवार्य है, यानी कि ट्वेल्थ मैथ्स पीसीएम का स्टूडेंट वो कंपलसरी होना ही चाहिए, यानी उसके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स होनी चाहिए। वहीं अगर टेक्निकली की बात करें तो उसके पास इंजीनियर डिग्री होनी चाहिए और ट्वेल्थ में पीसीएम होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक में पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, इसमें मैथ्स का इंपॉर्टेंट रोल है कि अगर आपके पास मैथ्स सब्जेक्ट रही हुई है ट्वेल्थ में, या फिर इसमें ट्वेल्थ के बाद में किसी ने बीएससी करी है तो बीएससी लास्ट ईयर जिसकी चल रही है वो भी इसमें अपेयर कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो और देखते हैं इस वीडियो के बारे में कुछ बातें कि ये जो एग्ज़ाम होता है, यानी इसके लिए ऑब्वियस है हमें एग्ज़ाम देना पड़ेगा, तो सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होता है, कितने एग्ज़ाम होते हैं, किस तरह के एग्ज़ाम होते हैं, क्या सब्जेक्ट आता है एग्ज़ाम में, इन सभी के बारे में बात करते हैं। इसका जो टोटल एग्ज़ाम होता है स्टूडेंट, वो एग्ज़ाम होता है पाँच स्टेजेस में, यानी उस एग्ज़ाम की स्टेज हमारे पास पाँच होती है, टोटल पाँच स्टेज होती है। इसका जो रिटर्न एग्ज़ाम होता है वो कहलाता है सी जी सी ए टी, यानी कि ये नाम है और कुछ भी नहीं है, हालाँकि बहुत बड़ा नाम है तो आप लोग इतना शौक मत होइएगा। ये एग्ज़ाम इसके एग्ज़ाम के नाम से आता है, जैसे एम बी बी एस के लिए नीट होता है, आई I T के लिए जेई मेंस या जेई एडवांस का एग्ज़ाम होता है, उसी लिए उसी तरह से इस कंपटीशन के लिए जी सी जी सी एट का एग्ज़ाम लगता है, जिसमें इंग्लिश सब्जेक्ट होती है, रीजनिंग होती है, जी के, साइंस और मैथ्स होती है। पर सब्जेक्ट के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हमें मिलते हैं और उसके लिए टाइम मिलता है टू आवर्स का। यानी अगर हम टोटल मार्क्स की अगर हम बात करें तो पर मार्क्स एक मार्क्स होता है चार नंबर का, तो हंड्रेड इंटू फोर होते हैं, फोर हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर होने वाला है और इसमें क्वेश्चन होंगे सौ क्वेश्चन आपके पास होंगे इसमें। वहीं दूसरी बात करें इसमें पहला हो गया इसमें रिटर्न एग्ज़ाम की, पहला इसमें रिटर्न एग्ज़ाम होगा, रिटर्न एग्ज़ाम पे ये सब्जेक्ट होगा। और एक चीज़ और स्टूडेंट, ये जो एग्ज़ाम होगा ये टोटली इंग्लिश में होगा, यानी आपको अपनी इंग्लिश स्ट्रॉन्ग कर लेनी है, इंग्लिश में ये एग्ज़ाम होने वाला है आपका। तो सेकंड इसकी बात करते हैं, जो इसका स्टेज टू है वो नोएडा में होगा, मुंबई, गोवा, चेन्नई, कलकत्ता। स्टेज टू और स्टेज थ्री ये जिस तरह एसएसबी में होता है उसी टाइप के पाँच दिन का प्रोसेस होता है इसमें, जहाँ पर आपको सेंटर्स अलॉट किए जाएँगे नोएडा, मुंबई, इनमें से कोई भी आपको सेंटर्स मिल जाएगा। जब आपका ये एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा, रिटर्न क्लियर होने के बाद में आपको पाँच दिन का स्टेज टू और स्टेज सेकंड में एसएसबी के तरह ही ये प्रोसेस होने वाला है। उसके बाद स्टेज थ्री में फाइनल सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से, ये फाइनल सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से होता है। उसमें क्या होगा, आपका आपका जो रिटर्न एग्ज़ाम है ये क्वालिफाई नेचर का ही टेस्ट मान सकते हैं आप इसको, कि इसमें आपका पर्सनालिटी टेस्ट होएगा इस बेस पे, यानी कि दौड़ वगैरह करवा सकते हैं आपको। एक सौ सत्तावन मीटर सेंटीमीटर जिसकी हाइट है वो इसमें एप्लीकेबल होगा। ये सभी चीज़ इसमें एसएसबी के थ्रू होती है। जिस तरह एसएसबी का बेस होता है सेम उसी तरह का परफॉर्मा होता है। फोर्थ है इसका मेडिकल होगा, इसमें आपको इसमें आपकी हाइट वगैरह चेक की जाएगी आपके मेडिकल में, ठीक है। उसके बाद में फाइव जो स्टेप होगा, यानी फाइव जो स्टेप होगा ये सबसे मेन स्टेप होगा, क्योंकि इसमें आपकी मेरिट जाने वाली है। और मेरिट जाएगी किस कट ऑफ के बेस पे, तो मेरिट जाएगी स्टेज वन यानी कि रिटर्न एग्जाम और स्टेज थ्री के बेस पे जाने वाली है। इसकी जो मेरिट है वो स्टेज वन के बेस पे जाएगी और स्टेज थ्री के बेस पे जाएगी, स्टेज थ्री के बेस पे जाएगी। यानी ये फाइनल सिलेक्शन होएगा यहाँ पे, यहाँ पे इसकी और इसकी दोनों की मेरिट निकाल के आपको स्टेज वन और स्टेज थ्री की मेरिट निकाल के आपका पूरा सिलेक्शन होगा और उसके बाद में आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, ठीक है स्टूडेंट। तो कभी-कभी ये होता है स्टूडेंट का इन सभी में वो क्वालिफाई हो जाता है लेकिन फिर भी उसकी मेरिट नहीं निकलती है, तो इसका मतलब है कि वो इस रेस से बाहर हो चुका है।
उसको ये गवर्नमेंट जॉब की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। और ये सभी जो सिलेक्शन प्रोसेस है स्टूडेंट, ये आपको कब तक हो जाएगा? अब आपके मन में ये भी होगी कि इतने सारे प्रोसेस हैं तो ये प्रोसेस कब तक पूरे होंगे? तो ये अप्रैल 2024 से शुरू होकर दिसंबर 2024 फाइनल तक ये आपका पूरा कंप्लीट प्रोसेस होने वाला है, यानी कि अप्रैल तक इसके एग्ज़ाम हो जाएंगे। सेकंड और थर्ड जो स्टेज है वो आपका अगस्त से नवंबर के बीच में हो जाएगा। नवंबर और दिसंबर में इन तीनों की फाइनल कट ऑफ आ जाएगी। Then आपका अप्रैल से और दिसंबर 2024 तक इसका पूरा फाइनल एनालिसिस करने के बाद में आपको ज्वाइनिंग लेटर आपके हाथ में होगा। यानी कि स्टूडेंट जो भी ये वीडियो देख रहे हैं या देखेंगे, उन सभी का अगर सपना है 2025 में जॉब लगने का, तो ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए आई है। तो जल्दी से जल्दी इस वैकेंसी के लिए अच्छे से पढ़ाई शुरू कर दीजिए। आगे देखते हैं। आ, अब इसमें बात करते हैं कि जो जॉब लोकेशन होती है वो कौन सी जगह पे होती है, किस तरह से होती है। देखिए, नॉर्थन ईस्टर्न रीजन में हमारे पास है एक तो पारदीप है और हल्दिया है। ये जो रीजन क्या होते हैं ये मैं बता देती हूँ। जिस तरह आर्मी में कमांड्स होते हैं उसी तरह नेवी में रीजन्स कहे जाते हैं। तो पारदीप है जो कि सिचुएटेड है हमारे उड़ीसा में, वहीं हल्दिया की बात करें तो वो वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है। ये जो पारदीप है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रीजन होता है इंडिया नेवी का। और वहीं अगर हम बात करते हैं कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस, यानी कि जब सिलेक्शन होता है तो वो किस पोस्ट पे होता है, उसके बाद में हमें pramotion किस पोस्ट पे मिलने वाला है, तो आइए देखिए बात करते हैं। सबसे पहला जो आप, आप ज्वाइनिंग करेंगे तो ज्वाइनिंग करने के बाद आपको पोस्ट मिलने वाली है असिस्टेंट कमांडो। असिस्टेंट कमांडो की जॉब मिलने वाली है। ये देखिए, जब आपका प्रोबेशन पीरियड होगा तब इस तब तक आप असिस्टेंट कमांडो ही रहेंगे। उसके बाद में जब आपका प्रोविज़न पीरियड ख़त्म हो जाएगा उसके बाद में आपको लग जाएगा प्रोविज़ असिस्टेंट कमांडो सीनियर। ठीक है, यानी कि आप असिस्टेंट कमांडो सीनियर की पोस्ट पे आ जाएंगे। उसके बाद में आपका जो pramotion होगा वो डेप्यूटी कमांडो पे होगा। उसके बाद में कमांडेंट डेप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल की पोस्ट पे आपका उसके बाद में pramotion होगा। Then deputy inspector general senior के रूप में होगा। और इसके बाद में आपका होगा इंस्पेक्टर सी जनरल के रूप में आपका pramotion होगा। उसके बाद डायरेक्ट आप जनरल बनेंगे जो कि टू स्टार होता है। तो आप देख सकते हैं। और हमारे जो आज के वर्तमान जो डायरेक्ट जनरल है वो है मिस्टर वीरेंद्र पठानिया। ये हमारे इंडियन नेवी के डायरेक्ट जनरल कहे जाते हैं डॉक्टर वीरेंद्र मिस्टर वीरेंद्र पठानिया। ठीक है स्टूडेंट, तो अब हम इसके बारे में बात करते हैं कि इंडियन Cost Guard आखिर काम क्या करता है, किस तरह का उसका Job Profile होता है, Work load क्या रहता है और उसमें क्या उसको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती है। तो सबसे पहला जो काम होता है उसमें होता है आईसीजी और फ़िश, यानी कि जितने भी रीजन्स हैं उस पर आपको पता है हमारी जो वेस्ट बंगाल साइड है, गुजरात है, यानी कि इसका जो पोरबंदर पर भी है रीजन, तो उन सभी के ना जितने भी पोर्ट एरियाज़ होते हैं उसमें मछुआरे बहुत अधिक संख्या में अपना जीवन यापन करने के लिए, मछली पकड़ने के लिए सी में जाते हैं। तो जब वो सी में जाते हैं तो इंडियन कोस्ट गार्ड यानी कोस्ट गार्ड की जो रोल होता है वो ये होता है कि अगर कोई मछुआरा कहीं सी में गिर गया है या उसके साथ में कुछ गलत हुआ है तो उनका काम होता है कोस्ट गार्ड का, क्योंकि वो स्विमिंग में बहुत ही एक्सपर्ट होते हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड स्विमिंग में बहुत एक्सपर्ट होते हैं। तो अगर किसी भी मछुआरे के साथ में या किसी भी हमारे इंडिया के साथ में कुछ भी अनहोनी होती है तो उनका काम होता है इन लोगों को सेफली अपने घर पहुंचाना, यानी पोर्ट से और शिफ्ट शिफ्ट तक आराम से लेके जाना। वहीं अगर बात करें कि मैं मिनरल्स और इकोलॉजी, कोस्ट गार्ड का एक मेन काम हो रहा है कि यदि किसी भी शिप का कोई भी जो पार्ट है वो ख़राब हो रहा है या कोई भी ऐसी चीज़ जो कि हमारे सी के मिनरल इकोलॉजी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, उसके जांच करना, यानी कि कभी कभी सी में आग वगैरह लग जाती है या कुछ पार्ट डैमेज हो जाता है, कुछ मिस्टेक हो जाती है, तो कोस्ट गार्ड का काम होता है कि जल्दी से जल्दी उसको रिपेयर करवाना या फिर उस चीज़ को उस सी से बाहर लेके जाना ताकि सी के अंदर जो जीव वगैरह है उनकी हेल्थ पे कोई इशू ना पड़े। एंटी स्मगलिंग, यानी आपने कभी कभी मूवीज़ में देखा होगा, ज़्यादातर ये सीन होता था नाइन्टीज़ की मूवीज़ में कि समुद्र के तरिए, समुद्र के ज़रिए जो ड्रग्स वगैरह स्मगलिंग की जाती है, तस्करी की जाती है, वो सभी सी के ज़रिए की जाती है। तो कोस्ट गार्ड का मेन रोल होता है कि कुछ भी ऐसी गतिविधियाँ अगर होती है, इनलीगल काम अगर होते हैं तो वो उनकी जांच करता है और उनको हमारे भारत में आने से रोकता है। क्योंकि ड्रग्स के अगर स्मगलिंग होती है तो आधे लोग यही चाहते हैं कि भारत में ड्रग्स ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई करें, जिससे हमारे युवाओं पर गलत प्रभाव पड़ता है। उसके बाद में साइंटिफिक डाटा कलेक्शन, आप सभी को पता है कि जितने भी हमारे जो फ्रेंडली, जिनसे हमारा फ्रेंडली रिलेशन है, उन सभी के देशों में जो आने वाले लोग होते हैं, जैसे साइंटिस्ट वगैरह होते हैं, वो सी के अंदर जा कर के कुछ रिसर्च करते हैं। तो ये जो कोस्ट गार्ड होते हैं वो उनको रिसर्च में जो भी इम्पोर्टेंट डाटा कलेक्ट होता है उसमें उसको कलेक्ट करवाने में हेल्प करते हैं। यानी कि कभी-कभी सी के अंदर जाकर या फिर उनको पोर्ट तक ले जाकर या फिर जो भी उनका जितना उनसे बन सकता है वो सभी डाटा कलेक्ट करवा करके कोस्ट गार्ड मदद करते हैं। वहीं अगर ड्यूटी की बात करते हैं तो ड्यूटी इनमें ड्यूटी होती है और उसके बाद में इनको फोर्टी फाइव डेज़ का ऑफ मिलता है। ऑफ मिलने के साथ साथ ही इनको हाउस रेंट अलाउंसेज मिलते हैं, सारी फैसिलिटीज़ मिलती है। और मान के चलिए स्टूडेंट, नेवी की जॉब एक बहुत ही रिस्पेक्टेड, पीसफुली और बहुत ही शानदार तरीके की जॉब है।
इसमें 45 दिन का आपको ऑफ मिलता है। उसके अलावा आपको मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलती है, आपको स्पोर्ट्स के लिए अलग से एक कोटा मिलता है, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ मिलती है। इसके अलावा आपको हाउस रेंट अलाउंसमेंट मिलता है, यानी ऑल ओवर जो आपकी सैलरी होगी इसमें ये होगी समथिंग समथिंग फोर्टी फाइव से एट्टी थाउजेंड, यानी ये आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहने वाली है। इसके बाद जब आपका pramotion जनरल डायर के रूप में होगा तब आपकी सैलरी होगी कम से कम यानी दो पॉइंट पच्चीस लाख, यानी दो, दो, दो लाख पच्चीस हज़ार आपकी सैलरी रहने वाली है जनरल डायर के पोस्ट पे। और ये बहुत ही रेपुटेटेड और रिस्पेक्टेड जॉब है। तो मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे से अच्छे मार्क्स लाकर इस जॉब में सिलेक्शन करेंगे। आ मिलते हैं हम अगले वीडियो में कुछ और फैक्ट्स के साथ में। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you so much student. Video को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा।